Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बिना देर करते हुए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का जो मैंने वीडियो बनाया है ये मैं स्पेशली बना रही हूँ lockdown में। अब जब छोटे बच्चे घर पे हमेशा मोबाइल टीवी के लिए माँ बाप को परेशान करते हैं, तो आप उन्हें कैसे एक्टिविटी में बिज़ी करें जिससे वो मोबाइल और टीवी देखना लगभग भूल ही जाएं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ। तो जो मेरा फर्स्ट स्टेप है, जो मैं अपने बच्चे के साथ भी करती हूँ जिससे कि वो मोबाइल और टीवी ना देखे, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मैंने लिया है एक इस टाइप का bottle और मैंने यहाँ पे लगा लिया है कलर। अब हमें क्या करना है, इसे हमें इसे मैंने इस तरह बना लिया है। अब मैं क्या करूँगी आप देखते जाइए। अब मैंने लिया है ग्रीन कलर, मैंने इसमें ब्रश को डिप किया और हम बच्चों को सिखाएंगे कि वो इस तरीके से इसे ज्वाइन करें। अगर आपके पास वाटर कलर नहीं है तो आप स्केच कलर भी दे सकते हैं बच्चों को। अब मैं नेक्स्ट यूज़ कर रही हूँ येलो कलर, जो मैं अपने इस फिंगर की हेल्प से यहाँ बीच में इस तरीके से लगा दे रही हूँ। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट एक्टिविटी, जिससे बच्चों को हम बिज़ी रख सकते हैं। तो हम मूव करते हैं अभी सेकेंड एक्टिविटी पे। तो जो सेकेंड एक्टिविटी है उसके लिए मैंने यहाँ पे लेडी फिंगर का पीस लिया है। इसे मैं करने वाली हूँ कलर में डिप, और हम इस तरीके से शेप बनाएंगे। ये देखिए, तो ये मैंने इस तरह से ड्रॉ कर दिया है, पर इस सब इस बार मैंने इसमें स्केच कलर का यूज़ किया है। तो अब हम मूव करते हैं हमारे थर्ड वाले एक्टिविटी पे। तो जो मेरी थर्ड एक्टिविटी है वो कुछ इस तरह से है। इसके लिए मुझे क्या चाहिए, इसके लिए मुझे पहले चाहिए इस टाइप का एक ईयरबड्स। इसे मैं डिप करने वाली हूँ पिंक कलर में। देखिए, तो आप बच्चों को इस तरह से दीजिए। ये मैंने कलर में डिप किया और इस तरीके से आप बच्चों को करके बताइए। ये देखिए, तो हमने क्या किया, मैंने लिया एक बर्ड्स, एक साइड से उसमें पिंक कलर लगा के इस तरह से किया और दूसरे साइड में ग्रीन लगा के हमने इस लीफ पे किया और फिंगर से येलो कर दिया बीच में। तो इससे क्या होगा, जो बच्चा है उसकी होल्डिंग कैपेसिटी भी इंक्रीज़ होगी, प्लस वो इस फ्लावर के अंदर ही इस बर्ड्स का यूज़ करके इस तरह से डॉट बनाएगा। ओके, तो जो हम नेक्स्ट है यहाँ पे बाजू में मैंने बनाया हुआ है ऑलरेडी। अब इस बार हम क्या करने वाले हैं वो भी आप देखते जाइए। कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें अपने फिंगर्स में कुछ भी लग जाएगा तो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आता है। ये उनका एक तरह का प्रॉब्लम होता है जो कि हमें उसको सॉल्व करना है। तो उसको सॉल्व करने के लिए हमें चाहिए कि हम बच्चों को हाथ से बहुत सारे काम करने दें। जैसे कि देखिए, अभी मैंने फिंगर पे कलर लिया है, आप बच्चे को बोलिए किसी भी फिंगर पे जिससे वो करता हो उससे वो इस तरह यहाँ पे बनाए। इससे क्या होगा, इससे जो उसे हाथ में गंदगी या कुछ भी लग जाता है जो अच्छा नहीं लगता है, इस वजह से बहुत बच्चे हाथों से खाना भी नहीं खाते हैं। तो हमें उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बच्चों को इस तरीके से Painting में इन्वॉल्व करना चाहिए जिससे वो इस बात को समझें। तो देखिए, इसे इस तरह से किया जाएगा और फिर से हम फिंगर के हेल्प से इन पत्तियों में भी उन्हें इस तरह के डॉट बनाने के लिए कहेंगे। ओके, तो अब मूव करते हैं मेरे नेक्स्ट स्टेप पे।
तो ये हमारी फोर्थ एक्टिविटी है। तो फोर्थ एक्टिविटी में आपको क्या करना है, आपको इस तरह का घर या कोई भी एक स्ट्रक्चर बना के देना है बच्चों को, और जो इस तरह के पेपर्स आते हैं उसे हमें काट के बच्चों को देना है और यहाँ पे हमें उन्हें कहना है कि आप इसको स्टिक करिए ऐसे, और इसके लिए हमें डिफरेंट कलर का यूज़ करना है कुछ इस टाइप से। तो आपका काम क्या है, आप बच्चों को स्ट्रक्चर बना के दें और इसका कटिंग करके दें, ग्लू लगा के दें और स्टिक करने का काम बच्चे खुद ब खुद करेंगे। तो मैं आपको बताती हूँ करके। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसे मैंने पूरी तरह से स्टिक कर दिया है। तो इसी तरह आपको बच्चों को बताना है और ये एक्टिविटी हमें हमारी इसी के साथ ख़त्म होती है। तो मैं लास्ट की एक्टिविटी पे आती हूँ अब। तो आज के लिए ये मेरी फिफ्थ एक्टिविटी है। फिफ्थ एक्टिविटी में आपको क्या करना है, आपको कोई भी एक स्ट्रक्चर बनाना है। स्ट्रक्चर आप कोई फ्रूट बना सकते हैं, या जैसे कि मैंने पिछले में बनाया हुआ था कोई हाउस बना दीजिए, या तो आप जैसे मैंने ये ड्रॉ किया है ऐसे ड्रॉ करके और यहाँ पे ग्लू लगा के आप बच्चों को इस तरह के पेपर्स को छोटे-छोटे से ऐसे बनाने के लिए कहिए और यहाँ पे उसे स्टिक करने बोलिए। इससे क्या होगा, फिर से उनकी जो हाथों की इस तरह की एक्टिविटी है वो प्रॉपरली होगी। देखिए इस तरह से। तो इस तरह से ये देखिए हमारी लास्ट एक्टिविटी भी कंप्लीट हुई है। तो मैं होप करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, लाइक करना है और हाँ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए कि आपको कैसा लगा। ये देखिए ये मेरे बच्चे ने बनाया हुआ है। तो आज की आपको एक्टिविटी कैसी लगी मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।